अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी, anda bhurji की रेसिपी। ये street style बनने वाली अंडे भुर्जी की रेसिपी है। चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने anda bhurji बनाने के लिए पाँच मैंने anda ली हूँ। यहाँ पर दो प्याज का मैंने फाइनली चॉप कर कर लिया है और ये एक बड़ा सा टमाटर इसको भी बारीक सा काट कर ली हूँ मैंने। और ये आधा capsicum है, इसको भी बारीक से चॉप कर लिया है। और तीन बड़े चम्मच यहाँ पे क्रश किया हुआ लहसुन ली हूँ और पाँच से छः हरी मिर्च को मैंने बारीक से चॉप कर कर ली हूँ। और यहाँ पे ये एक आलू को मैंने बारीक सा काट कर ली हूँ, इस तरह से इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर कर लिया है मैंने। और यहाँ चार से पाँच मैंने oil ली हूँ। और यहाँ पे थोड़े से पाउडर मसाले हैं, ये देख लेते हैं। ये आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच garam masala powder और आधा चम्मच यहाँ पे मैंने नमक लिया है और आधा चम्मच Red chilly powder लिया मैंने। चलिए अब रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अंडे का बैटर तैयार कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है। अब इसमें ये अंडे को एक एक करके तोड़ के इस तरह से इसमें डाल देंगे। यहाँ पर सब अंडे को डालने के बाद अब इसमें जो पाउडर मसाले लिए थे उसको इसमें इसमें ये पाउडर मसाले डाल देंगे। अब ये पाउडर मसाले डालने के बाद अब यहाँ पर एक बीटर के मदद से इसको अच्छे से फेंट लेंगे। आपके पास नहीं हो तो बीटर, आप यहाँ पर चम्मच के मदद से भी इसको फेंट कर ले सकते हो। अब इसको यहाँ पर हम लोग दो से तीन मिनट अच्छा इसको फेंट कर ले लेंगे, इस तरह से इसको अच्छे से फेंट लेंगे। अब ये हमारा बैटर तैयार है। अब इसको हम लोग साइड में रख देते हैं। चलिए अब यहाँ पर इसको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा कढ़ाई ली हूँ। अब इसमें ये जो oil लिया था उसको डाल देंगे। Oil को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें डालेंगे ये क्रश किया हुआ लहसुन। अब इसको भी एक आधा मिनट के लिए भून लेंगे। लहसुन भून जाने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे बारीक से चॉप किया हुआ प्याज। इसको भी भूनेंगे। इसको भी हल्का सा इसका कलर चेंज होने तक इसको भून लेंगे। थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक इसको भून कर ले लेंगे। यहाँ पर इसको ब्राउन नहीं करना है, इसको हल्का सा पिंकिश कलर आने तक इसको हम लोग फ्राई कर लेंगे। बस अभी इसको इतना ही फ्राई करेंगे। अब इसमें जाएगा ये बारीक कटा हुआ ये टमाटर। अब इसमें जाएगा ये बारीक कटे हुए हरी मिर्च। इन सबको डालने के बाद इसको अच्छे से भूनेंगे दो से तीन मिनट। टमाटर सॉफ्ट होने तक इसको हम लोग भून कर ले लेंगे।
आप इस anda bhurji की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना, बहुत ही मज़े की और बहुत ही टेस्टी लगती है। अब यहाँ पर टमाटर भी अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें डाल दूँगी ये आलू। मैंने यहाँ पर एक आलू को बारीक सा काट कर ली हूँ इस तरह से। अब इसको डाल दूँगी। इस तरह से काट के डालने से जल्दी से cook हो जाएगा ये आलू। यहाँ पर इसको भी दो मिनट इसको भी भून लेंगे स्लो मीडियम फ्लेम पे। यहाँ पर मैंने आलू को भी अच्छे से भून लिया, अभी ये भी अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें ऐड करेंगे ये बारीक कटे हुए capsicum. इसको डालने के बाद इसको भी एक मिनट भून लेंगे, इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, बस एक मिनट इसको भून लेंगे। अब इन सबको अच्छे से भून लेने के बाद अब यहाँ पर ऐड करेंगे ये जो अंडे का बैटर हम लोग ने तैयार कर कर लिया है उसको डाल दूँगी। इसको एक बार अच्छे से फेंट लेंगे। अब इसको थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से बैटर को डाल देंगे और गैस का फ्लेम को हाई पे रखेंगे। बैटर डालते हुए इसको अच्छे से मिक्स करते हुए जाएंगे इस तरह से। यहाँ पर मैंने सब बैटर को डाल दी हूँ। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। गैस का फ्लेम को यहाँ पे हाई पे रखेंगे। इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स करते हुए जाएंगे। अब यहाँ पर गैस का फ्लेम को स्लो पे रखेंगे। ये ड्राई होने तक हम लोग इसको cook करेंगे। अब ये हमारे anda bhurji ड्राई हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़े से धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अभी हमारा anda bhurji street style का बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना। आप इसको चपाती, पराठे के साथ या पाव के साथ इसको सर्व कर कर ले सकते हो। आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में ज़रूर बताना आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।